रामपुर के jungle में मीनू चिड़िया अपने पति सोनू चिड़िया के साथ रहती थी। बारिश का मौसम था, जोरों से बारिश हो रही थी। एक दिन मीनू चिड़िया अपने पति सोनू से कहती है,
सुनो जी, मैं सोच रही हूँ क्यों ना हम इस बार अपने खेत में अंगूर की फसल उगाएं। अगर हमारी फसल अच्छी हुई तो हम आधी फसल बेच देंगे और उन पैसों से अपने लिए एक पक्का घर बना लेंगे।
तुम ठीक कहती हो मीनू, इस बार हम अपने खेत में अंगूर की ही फसल उगाएंगे, लेकिन हम बीज लाएंगे कहाँ से? उनके लिए बहुत पैसे खर्च करने पड़ेंगे। तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।
उसकी तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं अपनी मौसी पिंकी चिड़िया के घर जाऊंगी और उनसे कुछ अंगूर के बीज लेकर आऊंगी। पिछले साल उनकी अंगूर की फसल अच्छी हुई थी, अगर अपनी फसल अच्छी हुई तो हम अपनी मौसी के बीज जितने अंगूर वापस कर देंगे। ऐसे हमारा काम भी हो जाएगा और पैसे भी खर्च नहीं करने पड़ेंगे।
अगले दिन दोनों पति पत्नी अंगूर के बीज लेने के लिए पिंकी मौसी के घर जाते हैं।
क्यों मीनू, आज कैसे मौसी की याद आ गई? वैसे तो कभी भी मौसी को याद नहीं करती हो, जरूर कोई काम होगा तभी तुम मेरे पास आई हो। अब बताओ मुझसे क्या काम है? क्या बताऊं मौसी, घर के कामकाज और खेत के काम से फुर्सत ही नहीं मिलती। हमारा खेत खाली पड़ा है, अभी हमने अपने खेत में किसी भी फसल की बुवाई नहीं की है। बारिश भी हो रही है, सोचा था इस बार अपने खेत में अंगूर की फसल करूं, लेकिन बीज खरीदने के लिए हमारे पास पैसे नहीं हैं। अगर आप हमें अंगूर के कुछ बीज दे देती तो आपकी हम पर बहुत बड़ी कृपा होती। जैसे ही हमारी अंगूर की फसल पक जाएगी हम आपके बीज वापस कर देंगे।
तो ठीक है, तुम ले लो मुझसे बीज, लेकिन समय से बीज के बराबर मुझे अंगूर वापस कर देना। पिंकी चिड़िया मीनू चिड़िया को अंगूर के बीज दे देती है। मीनू चिड़िया और सोनू चिड़िया अंगूर के बीज लेकर घर वापस आ जाते हैं
और वो दोनों अपने खेत में अंगूर के बीज बो देते हैं। इस तरह कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन, कई दिन हो गए हैं खेत में बीज डाले, चलो एक बार चलकर देख लेते हैं।
खेत पर जाकर सोनू चिड़ा देखता है,
अरे ये क्या, ये फसल तो सूख रही है, हमें इसे पानी देना होगा, नहीं तो ये पूरी तरीके से सूख जाएगी।
दोनों मिलकर पास वाली नदी से पानी लाते हैं और अपने खेत में डालते हैं। इस तरह कुछ दिन और बीत जाते हैं और उनके खेत में अंगूर की फसल लहराने लगती है। जब उनकी अंगूर की फसल पक जाती है तो वो दोनों उसे तोड़कर बाजार में बेचने की तैयारियां करने लगते हैं। तभी jungle का मुखिया वहां आ जाता है।
अरे तू अपनी अंगूर की फसल मुझे बेच दे, कहाँ तू बाजार में लेकर जाएगा।
नहीं नहीं मुखिया जी, अभी हम अपने अंगूर की फसल किसी को भी नहीं बेचेंगे, जब बाजार में दाम बढ़ेंगे तभी बेचेंगे। मीनू की बात सुनकर मुखिया गुस्सा हो जाता है और वहां से चला जाता है।
अगले दिन मीनू चिड़िया अंगूर के बीज की बराबर अंगूर अपनी मौसी को वापस कर देती है। कुछ दिनों बाद बाजार में अंगूर के भाव बहुत बढ़ जाते हैं। तब मीनू चिड़िया अपनी सारी अंगूर की फसल को बाजार में बेच देती है और फिर फसल बेचकर जो पैसे मिलते हैं उन पैसों से मीनू और सोनू चिड़ा अपने लिए एक पक्का घर बनाते हैं और उसमें खुशी-खुशी रहने लगते हैं।
अंडा अपने पंजों में पकड़कर वहां से ले जाती है। पिंकी चिड़िया अपने दो अंडों के साथ चील का बड़ा अंडा भी रख देती है। कुछ दिनों के बाद उन तीनों अंडों में से बच्चे बाहर आ जाते हैं। एक में से चिड़ा, दूसरे में से चिड़िया और तीसरे में से एक चील का बच्चा होता है। पिंकी चिड़िया ने चिड़िया का नाम मीनू चिड़िया रखा था और चिड़े का नाम मानू चिड़ा रखा था। और तो और उस चील के बच्चे का नाम बबलू चील रखा था। अरे वाह भाई, मेरे तीनों ही बच्चे कितने सुंदर हैं। मेरे प्यारे बच्चों, तुम्हें भूख लग रही होगी, मैं अभी तुम्हें खाना खिलाती हूँ। फिर पिंकी चिड़िया भोजन लेने के लिए चली जाती है।
अरे भाई पिंकी चिड़िया, मैंने सुना है कि तुम एक चील के बच्चे को पाल रही हो। चील तो हमारे दुश्मन होते हैं, भला एक चील के बच्चे को पालकर तुम्हें क्या मिलेगा?
वो बबलू चील तो बहुत छोटा है और अब मैंने सोच लिया है कि मैं उस बबलू चील को पाल पोस कर बड़ा करूंगी। कुछ ही दिनों के बाद वो बच्चे थोड़े बड़े हो जाते हैं और उन्हें उड़ना भी आ जाता है। और वहीं पिंकी चिड़िया की तबीयत भी काफ़ी ज़्यादा खराब रहती थी। एक दिन की बात है, एक दिन पिंकी चिड़िया मीनू चिड़िया से कहती है, मेरी बेटी मीनू चिड़िया, मुझे तुम्हें एक बात बतानी है। वो जो तुम्हारा भाई है बबलू, वो मेरा बेटा नहीं है, बल्कि वो तो एक चील का बेटा है। मम्मा, आप ये क्या कह रही हो? आपने इतनी बड़ी बात बबलू चील से क्यों छिपाई? मुझे तो बचपन से ही बबलू चील कुछ अलग लगता था। मीनू चिड़िया, तुम बबलू चील और मानू चिड़े से बड़ी हो, इसीलिए मैंने ये बात तुम्हें बताई है, क्योंकि अब मेरा आखिरी समय आने ही वाला है। मीनू चिड़िया, तुम बबलू चील की ये सच्चाई उसे कभी भी मत बताना, वरना वो तुम्हें और मानू चिड़े को छोड़कर चला जाएगा। बस इतना ही कहकर पिंकी चिड़िया उसी समय मर जाती है। मीनू चिड़िया अपनी माँ की मौत पर खूब दुखी होती है। मम्मा, मैं आपकी ख्वाहिश जरूर पूरी करूंगी और बबलू चील को हमेशा अपना भाई बनाकर रखूंगी। अगले दिन बबलू चील और मानू चिड़ा आसमान में उड़ रहे होते हैं कि तभी उन्हें सामने एक चील उड़ती हुई दिखाई देती है।
अरे मानू चिड़े, ये इतना बड़ा पक्षी कौन है? इसे तो मैं पहली बार देख रहा हूँ।
अरे बबलू चील, ये तो एक बहुत बड़ी ताकतवर चील है जो बहुत ऊंची उड़ सकती है, लेकिन तुम इसकी तरह ताकतवर क्यों लग रहे हो? नहीं नहीं, मैं इस ताकतवर चील जैसा क्यों लगूंगा? मैं तो एक चिड़िया का बच्चा हूँ ना। हाँ, तुम एकदम ठीक कहते हो, मैं कुछ ज्यादा ही सोच रहा हूँ, इसीलिए मुझे ऐसा लग रहा है।
रात भी हो जाती है। मीनू चिड़िया और मानू चिड़ा सो रहे होते हैं, परंतु वो बबलू चील अभी तक जाग रहा होता है।
इस मानू चिड़े की बात मुझे परेशान कर रही है। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि वो ताकतवर चील मुझ में क्यों मिल रही थी। कहीं वो मानू चिड़ा ठीक तो नहीं कह रहा था कि मैं वाकई एक चील में मिलता हूँ, परंतु ऐसा कैसे हो सकता है? मैं तो एक चिड़िया का बच्चा हूँ ना। परंतु मैंने तो कभी भी अपने आप को देखा ही नहीं है कि मैं कैसा दिखता हूँ। जब मैं छोटा था तब मेरी मम्मा ने मुझे बताया था कि अगर कभी भी मुझे अपने आप को देखना हो तो मैं पानी में चला जाऊं। मैं अपने आप को आसानी से देख सकता हूँ। मैं कल सुबह होते ही अपने jungle की पास वाली नदी के पास चला जाऊंगा।
ये कहकर बबलू चील भी सो जाता है। अगली सुबह भी हो जाती है। बबलू चील एक तालाब के पास आ जाता है और उस तालाब के पानी में अपने आप को देखने लगता है और कहता है,
अरे, उस मानू चिड़े की बात एकदम ठीक थी। मैं तो उस ताकतवर चील में ही मिल रहा हूँ। कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं एक चील का ही बच्चा हूँ। हाँ, इन सब बच्चियों ने मुझसे मेरी सच्चाई छिपाकर मुझे धोखा दिया है। मैं सच में एक चील का ही बच्चा हूँ।
फिर उसके बाद बबलू चील गुस्से में मीनू चिड़िया और मानू चिड़िया के पास आता है।
मीनू चिड़िया और मानू चिड़िया, तुम दोनों ने मुझे धोखा दिया है। इतने सालों से मेरी सच्चाई मुझसे छिपा कर रखी कि मैं एक चिड़िया का बच्चा नहीं बल्कि मैं एक चील का बच्चा हूँ।
नहीं नहीं मेरे भाई, मेरी बात सुनो।
अब मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी। मीनू चिड़िया, तुम दोनों मेरे कोई भाई बहन नहीं हो। मैं जा रहा हूँ हमेशा हमेशा के लिए।
फिर बबलू चील गुस्से में पहाड़ों की तरफ जहाँ चीलें रहती थीं वहाँ चला जाता है। और वहीं दूसरी तरफ मीनू चिड़िया और मानू चिड़ा काफी ज्यादा उदास हो जाते हैं।
चील आंटी, मैं इसी jungle की किसी चील का बच्चा हूँ और मुझे jungle के पक्षियों ने पाल पोस कर बड़ा कर दिया और अब वो कहते हैं कि मैं उनका बच्चा हूँ, लेकिन अब मैं जान चुका हूँ मैं एक चिड़िया का बच्चा नहीं बल्कि एक चील का बच्चा हूँ। मेरी सच्चाई इतने सालों से छिपा कर रखी और मुझे धोखा दिया। अब मैं उन पक्षियों से अपना बदला लेना चाहता हूँ।
अरे वाह, तो फिर तुम तो जानते होंगे कि पक्षियों के नन्हे नन्हे बच्चे कहाँ रहते हैं। मैं अभी कुछ ही देर में jungle के पक्षियों पर हमला करने ही वाली हूँ। तुम मेरे साथ ही चलना और मुझे नन्हे नन्हे पक्षियों के घोंसले बता देना।
अरे वाह चील आंटी, मैं आपकी जरूर मदद करूंगा, परंतु आप मीनू चिड़िया और मानू चिड़िया को भी पकड़ लीजिएगा, मैं उनसे अपना बदला लूंगा।
हाँ ठीक है, अभी मैं चलती हूँ, कुछ ही देर के बाद आती हूँ, फिर चलते हैं पक्षियों को पकड़ने के लिए। ये कहकर वायु चील वहाँ से चली जाती है और वहीं वायु चील बैठा होता है कि तभी उसे एक पक्षी की आवाज़ सुनाई देती है।
कोई मुझे बचाओ, बचाओ, कोई तो है, कोई मेरी जान बचाओ, मुझे इस पिंजड़े से आजाद करवाओ।
ये आवाज़ तो यहीं कहीं से आ रही है, चलो मैं चलकर देखता हूँ।
ये कहकर बबलू चील इधर उधर देखने लगता है कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही थी। बबलू चील इधर उधर ढूंढ ही रहा होता है कि तभी सामने ही उसे एक पिंजड़े में कबूतर दिखाई देता है। तभी बबलू चील तुरंत ही उस कबूतर के पास आता है।
अरे कबूतर अंकल, आपको इस पिंजड़े में किसने कैद किया है? अरे तुम तो बबलू चील हो ना, मैं तुम्हें बहुत अच्छे से जानता हूँ। तुम्हारी चील मम्मा मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी, परंतु तेज बारिश में उनकी मृत्यु हो गई थी और उनका अंडा तेज बारिश में बह गया था, जो अंडा तुम्हारी दूसरी मम्मा पिंकी चिड़िया ने उठा लिया था और उसे अपने अंडों की तरह ही रखा था, और उस अंडे में से तुम निकले थे बबलू चील। पिंकी चिड़िया ने तुम्हें अपने बच्चों की तरह ही पाला था, लेकिन बबलू चील तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हें तो मीनू चिड़िया और मानू चिड़िया के पास होना चाहिए था ना।
फिर बबलू चील कबूतर को सारी बातें बताता है कि बबलू चील मीनू चिड़िया और मानू चिड़िया से अपना बदला लेना चाहता है।
अरे दुष्ट बबलू चील, आज तुम उसी पिंकी चिड़िया के बच्चों की जान लेने के पीछे पड़े हो, जिस पिंकी चिड़िया ने तुम्हें पाल पोस कर इतना बड़ा कर दिया। मैंने तो पिंकी चिड़िया से पहले ही मना किया था कि चीलें हमारी दुश्मन होती हैं, चीलों को पालना बहुत ही ज्यादा बुरी बात होती है, पर पिंकी चिड़िया ने मेरी एक भी बात नहीं मानी और तुम्हें पाल पोस कर इतना बड़ा कर दिया है।
कबूतर की बात सुनकर बबलू चील को सब कुछ समझ में आ जाता है कि वो मानू चिड़ा और मीनू चिड़िया के साथ बिल्कुल गलत कर रहा था।
बबलू चील, मुझे तो दुष्ट चीलों ने इस पिंजड़े में कैद करके रखा है और वो शाम को मुझे मारकर खाने वाली हैं। तुम मुझे इस पिंजड़े से आजाद करवा दो।
कबूतर अंकल, आपने मुझे मेरी सारी सच्चाई बताई है और आप तो मेरी मम्मा के दोस्त भी हैं, तो आपकी मदद करना तो मेरा फर्ज बनता है।
और फिर बबलू चील कबूतर को आजाद करवा के अपने jungle की तरफ ले जाता है।
और फिर बबलू चील तुरंत ही मीनू चिड़िया और मानू चिड़िया के पास आता है। मीनू चिड़िया, जल्दी करो, इस jungle में चीलें हमला करने वाली हैं। तुम जल्दी से सभी पक्षियों को लेकर इस jungle से दूर चली जाओ।
बबलू चील की बात सुनकर मीनू चिड़िया जल्दी जल्दी सभी पक्षियों को लेकर jungle से दूर चली जाती है। कुछ ही देर के बाद वायु चील jungle में हमला करने के लिए आ जाती है। चील के बच्चे, ये jungle के सारे पक्षी कहाँ चले गए? यहाँ तो कोई भी नहीं दिखाई दे रहा है।
चील आंटी, किसी ने पहले से ही खबर कर दी होगी कि jungle में हमला होने वाला है, इसीलिए सभी पक्षी jungle को छोड़कर दूर चले गए हैं।
ये बात सुनकर वायु चील गुस्सा होकर वापस पहाड़ों की तरफ चली जाती है। कुछ ही देर के बाद सारे पक्षी वापस अपने jungle में आ जाते हैं।
मेरी बहन मीनू चिड़िया और मेरे भाई मानू चिड़े, तुम मुझे माफ कर दो, परंतु अब हम साथ ही रहेंगे।
तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। और हाँ दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी किसी का एहसान नहीं भूलना चाहिए। और हाँ दोस्तों, आज का सवाल ये है कि वो चील का अंडा किसे मिला था? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक। और हाँ दोस्तों, घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फ़ोन की स्क्रीन पर हो। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।